बच्पन में लडते हो फिर बोल लेते हो एक तरफ तो मार पीट करते हो फिर थोड़े दिर बाद गले में हाथ डाल करके घुमा करते हो लेकिन बड़े होकर आदमी को नहीं जाने क्या हो जाता है एक बार जगड लेता है और जिन्दगी वर की बोल चाल बंद कर दिया करता है ये बोल चाल चालू रखिये मौन मत लीजिये दुस्मनी को जनम मत दीजिये बेवस्ताएं आपकी बनी रहेंगी ध्यान हो रखा मान्य भर हसता खिलखिलाता परिवार होना चाहे हसोगे खिलखिलाओगे क्रोध पैदा नहीं होगा ध्याना दोई चीज़ हो सकती है जिन्दगी में या तो हस लो या गुस्सा कर लो ध्यान रखना जब गुस्सा करते हो तो हसी गायब हो जाती है और जब आदमी चेहरे पर मुस्क्रहाट और हसी लाता है और हस भी रहा हो मुस्क्रा रहा हो दोनों काम एक साथ कभी नहीं हुआ करते है इसलिए मैं आप से कह रहा हो कि क्रोध की जगए हसता खिलकी लाता मुस्क्राता जीवन होना चाहिए जितने आनंद में रहोगे उतना क्रोध आप से दूर रहेगा मेरे कमरे में लोग हसते रहते हैं आबाज आती रहती हैं हसी मजाक की आती रहती हैं भुली महराज आप संत हैं आपका कमरा बड़ा सीरियस होना चाहिए बड़ा गंभीर होना चाहिए मैं बहुत कोशिश करता हूँ गंभीर हो जाओं गंभीर हो जाओं लेकिन क्या करूँ मे पहलाएं आती, उन से हस लेता हो, ध्यान रखना, जहां तक मेरी सोच है, अब इस दुनिया को, उदास गंभीर और सीरियस सन्तों की जरूरत नहीं है, अब इस दुनिया को हस्ता खिल्खिलाता मुश्कराते संत की जरूरत हुआ करती है, यदि संत हसेगा मुश्कराएगा, त घर में दो लोग रहते हसे तो कैसे हसे मुझे तो बड़ी सोच सोच के हैरान होता हूँ अब हसने के लिए आदमी को लाप्टर चैलेंज जैसे सीरियल देखना पड़ते है कपिल सर्मा से मिलना पड़ता है तब आदमी के चेहरे पर हसी ताती नहीं मेरे भाई क्रोत तनाओं म महलाएं भी लड़ती है फर कितना होता है आदमी इस कान से सुनता है और इस कान से निकाल देता है महलाएं ऐसा नहीं करती है महलाएं तो बहुत होशियान है इस कान से सुनती है आदमी इधर से सुनेगा इधर निकाल देगा लेकिन महलाएं जो हुआ करती हूँ इधर से सुनती हैं और मुझे निकाल दिया करती है यह दोनों कानों से इधर से भी सुनेंगी इधर से भी सुनेंगी और मुझे कौन बोला जब भी बोलेंगी बारूत नहीं कर रहा हूं यहां की महलाओं की बात नहीं कर रहा हूं यहां अपने को भाई अभी चत्रमास पूरा करना है मैं तो बंबई वालों की बात कर रहा हूं तुमारी आगे जाके देखूंगा ध्यान न रखिए विचार करिए आप सोच ये यहसा नहीं है कि इने गाली देना नहीं आता है आता है यहसा नहीं कि इने गाली नहीं आती है भहत आती है लेकिन ये बोलती नहीं है जानवा किये आदमी तो गाली ही गाली बोलता है हर चीज पे गाली बकता है बिना गाली के बातों की शुरुआत रहे कई का तो गाली तकिया कलाम बन जाता है हर बात पे चार गाली बका करता है मानिवर किन बातों पे जगड़ा होता है हमारे घर में चोटी सी मान सिखता बस संकीन प्रवत्ति हमारे यहां जगड़े को जन्म देते हाकिकत बताऊं जीवन में 90 पृतिसत जगड़े भिजूल के हैं देखना कोई सिरपेर नहीं उन बातों का कोई दम नहीं कोई सेंस नहीं उन बातों में जिन बातों में आदमी जगड़ पड़ता है लड़ लेता है मार पीट सुरू हो जाती है दुश्मनी का संद ठिकरों के लिए आदमी लड़ता है मानिवर आप यदि क्रोध करने के बाद यदि सांत हो जाएं यह कांत में बैठ कर सोचें यार मैंने जो जगड़ा किया है ये लड़ने जसी बात थी या नहीं थी तो नभे प्रिश्वत बाते ऐसी हैं western जिनका कोई बजूद नहीं हुआ करता है उसमें आद्मी जगड़ा कर लिया करता है थोड़ी सी गलत पेमी आगई आद्मी कर लिया करता है फिजूल की बातों में जगडा है मेरा एक चातुरमास हो रहा था ओ चातुरमास में संत निबास के बाज़ू में बाज़ू में एक बहुत बड़ा मकान था सुबह हम लोग पाठ कर रोे हैं भगवान का भजन कर रहे हैं जगड़े की आवाज आने लगी अरे मैंने कहा है भाई ये जगड़ा कुन कर रहा सुबह सुबह मेरे साथ लड़के थे मैंने का जड़ा देखो किसे ने टीवी चालू कर दिया है क्या बोले महराज जगड़ करके देखा तो बोले टीवी नहीं है तो लाइप चल रहा है मिनका मतलब क्या है बोले डारेक जगड़ा हो रहा है मैं गया मैंने खिड़की से जगड़ा दो पती पतनी आपस में लड़ रहे इतना लड़ रहे हैं कि लड़ते लड़ते कमरे से बाहर निकलाएं आंगन में आगए एक के हाथ में बेलन है एक के हाथ में कौन बूला चिमिटा है चले ऐसे तुम लोग तयार रहते हो बोलने के लिए दोनों लड़ते जगड़ते बाहर आगए जगड़ा हो रहा है मैंने का इधार हो अरे बोले महराज मुझे देखा जगड़े में थोड़ा सा ब्रेक लग गया अरे बोले महराज देख रहा है मैंने का इधार आ इधार आ इधार आओ ये सुबह सुबह भगवान के भजन करने का टाइम है प्रहू के इश्मरन करने का टाइम है तुम सुबह सुबह पती पतनी आपस में जगड़ा कर रहे यह कोई तरीका है जिन्दगी जीने का अरे बुले महराज हो गया जगड़ा हो गया मिनका किस बात का जगड़ा है मुझे बताओ मैं फैसला करो बुले महराज फैसले वाले का कोई बात ही नहीं है तुम इनका लड़काए को रहे हो बुले महराज जब पूछ रहे हो तो हम बताते है जगड़ा हमारा बारा बज़े राज से चल रहा है मिनका कमाल कर दिया पती पतनी दोनों है बारा बजे राज से जगडा चल रही है मैंने का किस बात का जगडा चल रहा है कुछ नहीं मारा जा नीन नहीं आ रही थी हम दोनों को तो बोले क्या कर रहे है टीवी भी नहीं चल रही लाइट भी नहीं थी तो मैंने का क्या किया तुमने बोले बस लेटा लेटा मेरे मूँ से इतना निकल गया कि मैं अपने बेटे को डॉक्टर बनाऊंगा पतनी ने सुना खबरदार तुमारा बेटा डॉक्टर नहीं बनेगा तुमारा बेटा इंजीनियर बनेगा तो मैंने कहा यार तो इतना क्यों बोलती ही जम मैंने क्या दिया मेरा बेटा डॉक्तर बनेगा पत्नी ने कहा कुई तुम्हारा केला हक नहीं है मेरा भी बेटा इंजीनियर अब फिजूल की बात है इस पर जगडा बढ़ गया बढ़ गया बोले देखता हूं कैसे डॉक्तर बढ़ते जारा बढ़ते जारा बढ़ते जारा बोले बढ़ते बढ़ते हाता पाई पर आ गए हम लोग कि डाक्टर ही बनेगा इंजीनियर ही बनेगा इतना जगडा बोले सवेरे के चार बज गए लड़ते लड़ते बोले देख तु जादा बाते मत किया कर मेरे से जम मैंने बोल दिया कि मेरा बेटा डाक्टर बनेगा तो बनेगा पतनी ने का मैंने बोल दिया मेरा बेटा इंजीरियर बनेगा तो बनेगा रात भर जगड़े मैंने का एक बात बता तुम दोनों आपस में लड़ रहे हो जगड़ रहे हो एक बार बच्चे की मर्जी भी पूछ लो कि कि तुझे क्या बनना है बच्चे से पूछ नहीं नहीं है दोनों लड़े जा रहे हैं ये बेवना सिरपेर के जगडे मैंने का बच्चे को बुला बच्चे को इससे पूछो कि तुझे क्या बनना है पती ने पतनी को देखा पतनी ने पती को देखा अरे मैंने का बच्चे को अभी पैदी नहीं हुआ है दर्द तिरे की आदमी बच्चा यदी पैदा हुआ तो डॉक्टर बनाएंगे दर्द फिजूल की बातों का जगडा है ये कोई जगड़ने की बात है सास बहु में जगडा हो गया बहुने का मलाई मेरे पीहर में जाएगी सासने का चलत मलाई यहीं खाई जाएगी इतनी लडाई इतनी मलाई पे जगडा हो गया बोले ये तो पीहर में जाएगी पास में पीहर लोणन नीरा की होगी और कहा की हो सकती है तो बोले ये मलाई मेरे पीहर में जाएगी सासने का नहीं बडाई तो बारा मती में ही खाई जाएगी चाहे कुछ भी हो जाए बोले देखती हूँ तू कोन होती है रोकने वाली अरे तेरे जैसी लाखो बहु है देखी जाल मलाई यहीं रहेगी इतना जगड़ा इतना जगड़ा ससुर जी दुकान से आए उन्होंने कहा ये महा भारत क्यों मचा रखे जगड़ा क्यों है बोले बहु को समझा लो वो कह रही है कि मलाई पीहर में जाएगी और मैं कह रही है कि मलाई यहीं खाई जाएगी ससुनने का तुम मलाई पे लड़ रही लाओ मलाई लेकर आओ मैं इखा लेता हूँ टेंसन गतम हो जाएगा मलाई लेकर आओ सास ने बहु को देखा बहु ने सास को देखा बोले मलाई लेकर आ बोले तू लेकर आ दोनों ने देखा लाए कौन अभी तो दोनों में ये चर्चा चल रही थी कि भेंस लेके आना है हमारे घरों को नड़क